Welcome friends, स्वागत है आपका अपने चैनल Indian Kanoon in Hindi में। तो आज की वीडियो में हम IPC section 498A पर Supreme Court के द्वारा दी गई गाइडलाइंस के बारे में बात करेंगे। तो आइए जानते हैं इसमें Supreme Court ने क्या नई गाइडलाइन जारी की है। कई बार मामला इस तरीके से बनता है कि कई बार ऐसी घटना होती है कि पति की कोई गलती भी नहीं होती, लेकिन पत्नी फिर भी झूठा केस अपने पति पर कर देती है। कई बार छोटी-छोटी बातों को लेकर जब हस्बैंड और वाइफ में कहा सुनी हो जाती है तो पत्नी उसे बड़ा रूप दे देती है, घर छोड़कर अपने मायके चली जाती है या फिर किसी के बहकावे में आ जाती है और पति के ऊपर 498A का केस कर देती है, जबकि एक्चुअल में 498A का केस बनता ही नहीं है। इस केस को करके पत्नी का मकसद सिर्फ अपने पति को प्रेशर में लेना होता है। पत्नी पति पर 498A का केस छोटी-मोटी कहा सुनी पर भी करने लग जाती है। तो ऐसे में माननीय Supreme Court की गाइडलाइंस आई हैं कि कोई पत्नी अपने पति पर अगर 498A का केस करती है तो पति की तुरंत गिरफ्तारी नहीं होगी, पहले मामले की इन्वेस्टिगेशन की जाएगी, उसके बाद आगे की कार्रवाई होगी। साथ ही Supreme Court ने ये भी कहा है कि पत्नी अगर अपने सबूतों के आधार पर 498A को साबित नहीं कर पाई तो ऐसा केस खारिज करने योग्य होगा और पति को इस केस से बाइज्जत बरी किया जाएगा। इसमें पति को चिंता करने की कोई भी आवश्यकता नहीं है। अगर पति के पास भी पत्नी को लेकर कोई सबूत है तो पति उसे कोर्ट में पेश करके केस को अपने पक्ष में करवा सकता है। तो I hope दोस्तों इस वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आई होगी। तो ऐसे ही कानून से संबंधित जानकारियां पाने के लिए आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। वीडियो में लास्ट तक जुड़े रहने के लिए आप सभी लोगों का धन्यवाद।